मिले रेपा ने अपनी तांतरिक विद्या का प्रयोग करके उस घर पर बर्फ के ओलों की बारिश करा दी लगभग 80-85 लोगों की मौत हो गई तो आखिर में किसी ने उनको बताया कि केवल एक ही इनसान इसमें तुम्हारी मदद कर सकता है वो है मारपा तो वो मारपा की खोज में निकल पड़े तो मिले रेपा को दाकिनी के दर्शन हुए और वो बोली मारपा ने तुम्हें शिक्षा तो दे दी है लेकिन उन्होंने एक मूल भूत पहलू छोड़ दिया है तिबित कई चीजों का मिश्रण है एक संस्कृति एक आध्यात्मिक प्रक्रिया के रूप में यहाँ इस संस्कृति की कुछ महान शक्सियतें आध्यात्मिक प्रक्रिया और तंत्र मंत्र का एक मिश्रण रही है मेरे ख्याल से तिबिती संस्कृति में मिले रेपा का एक अलग स्थान है मिले रेपा ने कम उम्र में ही अपने पिता को खो दिया उनके पिता के पास अच्छी खासी जायदाद और मकान थे मगर उनके मरने के बाद मिलेरेपा के चाचा ने उस जायदाद पर कबजा कर लिया और उनकी युवा मार्ट, छोटी बेहन और उनके साथ नौकरों की तरह बरताफ करने लगा वो तरह तरह से उन्हें अपमानित और प्रताडित करता था और उसने सारी जायदाद हडप ली इसलिए मिलेरेपा अपने अंदर गुस्से और बदले की भावना लेकर बड़े हुए जब वो किशोर अवस्था में पहुँचे तो अपने परिवार को छोड़ कर चले गए वो अपनी छोटी बेहन और मा को छोड़ कर चले गए और अपने चाचा चाची से बदला लेने की सोचने लगे जिन्होंने उनके परिवार के साथ भीशन अत्याचार और बुरा व्यवार किया था तो वो तंत्र विद्या सीखने चले गए और उन्होंने कुछ तंत्रिक प्रक्रियाओं में महारत हासिल कर ली जब कई सालों के बाद वो लोटे तब तक उनके माँ और छोटी बहन चल बसे थे ये जानकर उनका गुस्सा और भी बढ़ गया मगर वो एक सही मौके के इंतजार में थे उसके चाचा ने अपने बेटे की शादी तै की और उसके लिए अपने मित्रों को न्योता दिया शादी के दिन मिले रेपा ने अपनी तांतरिक विद्या का प्रयोग करके उस घर पर बर्फ के ओलों की बारिश करा दी कहते हैं कि उसके चाचा चाची के साथ लगभग 80-85 लोगों की मौत हो गई पूरी जगा ओलों के धेर के नीचे दब गई हाला कि शुरू में अपना बदला लेकर मिले रेपा को बहुत खुशी हुई लेकिन जल्द ही उन्हें इस बात का पच्चतावा होने लगा अगर कोई समवेदन शील व्यक्ति किसी चीज का दुर उपयोग करता है तो ये उसे अंदर से तंग करेगा उस प्रक्रिया को जारी रखने के लिए आपके अंदर एक घटियापन होना चाहिए वरना आप ऐसा नहीं कर पाएंगे क्योंकि जीवन की प्रक्रिती ही ऐसी है कि अगर मौलिक रूप से दुर उपयोग हुआ है ऐसा जमीर के जागने या फिर नैतिक कारणों से नहीं होता बलकि कहीं गहराई में भीतर कुछ हिल जाता है तो इसी तरह ये करने के बाद से मिले रेपा के भीतर कहीं गहराई में कुछ अशान्त हो गया तो उन्होंने तैय किया क्यों उन्हें खुद को इस सब से मुक्त करना होगा उन्होंने सोचा कि उन्होंने जीवन का दुरुपयोग किया है बहुत बुनियादी तरीके से कारण चाहे जो भी रहा हो उन्होंने जीवन की बुनियादी प्रक्रिया का दुरुपयोग किया है तो वो आध्यात्मिक प्रक्रिया में लगना चाहते थे वो कोई ऐसी चीज़ करना चाहते थे जिससे वो इसी जन्म में अपने कर्म से मुक्त हो जाए तो वो गुरु की तलाश में निकल पड़े और वो कई लोगों के पास गए और सभी ने इमानदारी से ये सिविकार किया कि वो इसी जन्म में आत्मबोध प्राप्त करने का तरीका नहीं जानते उन्होंने कहा हम तुमको कोई ऐसी चीज़ सिखा सकते हैं जिससे तुम्हारा विकास होगा करुणा के मार्क पर चलो दया और प्रेम के मार्क पर चलो धीरे धीरे तुम्हें एक के बाद दूसरे जीवन कालों में विकास करते रहोगे मिले रेपा उन चीजों से संतुष नहीं हुए और उस समय भी उनके भीतर गुस्से की थोड़ी आग भरी हुई थी उनके अंदर थोड़ा पच्टावा, थोड़ी नाराजगी और थोड़ा गुस्सा था इन सब की मिले जुली भावनाएं उनके अंदर चल रही थी तो आखिर में किसी ने उनको बताया कि केवल एक ही इनसान इसमें तुम्हारी मदद कर सकता है वो है मार्पा तो वो मार्पा की खोज में निकल पड़े जब वो मार्पा के शहर के नस्दीक पहुँचे तो उन्हें कुछ बच्चे मिले और उन्होंने उनसे पूछा मार्पा को ट्रांसलेटर कहा जाता था उनको ट्रांसलेटर की पद्वी मिली थी क्योंकि क्योंकि उन्होंने भारत के सभी महान तांतरिक ग्रंथों का तिब्बती भाषा में अनुवाद किया था तो उन्हें हमेशा ट्रांसलेटर के रूप में जाना जाता था क्योंकि वो ही इस ग्यान को यहां लाए थे मारपा के बारे में खास बात ये थी कि वो तीन बार भारत की आत्रा कर चुके थे और वहाँ कुछ गुरुओं से मिले थे और उनसे शिक्षा प्राप्त की थी विधियां सीखी थी और ग्रंथ प्राप्त किये थे और फिर तिब्वती भाषा में उनका अनुवाद किया था तो जब मिले रेपा ने पूछा ट्रांसलेटर मारपा कहां रहते हैं तो एक बच्चा बोला मैं जानता हूँ कि वो कहां है और वो उन्हें खेत में ले गया जहां मारपा खेत जोत रहे थे जब वो बच्चा मिले रेपा को वहां ले गया तो मारपा ने उन्हें देखकर हल को खेत में छोड़ दिया और उन्हें एक लोकल बियर का ग्लास देकर कहा इसे पी लो और फिर खेत जोतो तो मिलरेपा बियर पीकर खेत जोतने लगे मारपा वहाँ से चले गए और वो बच्चा वहीं खड़ा रहा जब काम खत्म हो गया तो उन्हें समझ में नहीं आया कि अब क्या करें तो वो वहीं खड़े रहे फिर बच्चे ने आकर कहा अब आप मेरे साथ आ सकते हैं वो बच्चा उन्हें अपने घर ले गया तब उन्हें एहसास हुआ कि वो दरसल मारपा का ही बेटा था फिर मारपा ने मिलरेपा से हर तरह की मेहनत के काम कराए मिलरेपा ने मारपा के आगे सिर जुका कर कहा मैं आपसे धम की दीक्षा चाहता हूँ उस तरह का धम धम का मतलब है एक विधी या प्रक्रिया जो मुझे इसी जीवन में आत्म ग्यान और मुक्ति दिलाए मैं अगले जनम में नहीं जाना चाहता और क्रिपया मुझे भोजन और रहनी की जगा देने की भी क्रिपा कीजिए तो मारपा ने कहा तुम तै करो अगर तुम चाहो तो मैं तुमें भोजन और रहने की जगा दे सकता हूँ धम कहीं और ढूंडो धम के लिए कहीं और जाओ या फिर मैं तुम को धम दे सकता हूँ तुम रहने खाने का इंतजाम कहीं और करो यही दोविकल्प है तो मिलेरेपा ने कहा ठीक है मुझे आपका धम्म चाहिए मैं अपने रहने खाने का इंतजाम खुद कर लूँगा तो मिलेरेपा बाहर भिक्षा मांगने चले गए वो बहुत जोशीले थे और जो भी करते थे उसे कुछ ज्यादा ही कर डालते थे तो वो भिक्षा मांगने काफी दूर तक निकल गए और गेहूं के कई बोरे कठा कर लाए उन्होंने साल भर का गेहूं जमा कर लिया ताकि वो आराम से बैट कर धम्म सीख सकें तो उन्होंने बहुत सारा जमा कर लिया और थोड़ा सा बेच कर तामबे का एक बरतन खरीदा चार हैंडल वाला जो तिबत का एक पारंपर एक बरतन है अपना खाना बनाने के लिए फिर उस भारी बोज को लेकर बहुत भारी बोज को उठा कर उन्होंने लंबी दूरी तै की वो मारपा के घर वापस पहुँचे और बोरे को नीचे पटक दिया धड़ाम से मारपा उस समय खाना खा रहे थे वो खाने के बीच से उठकर बहार आये और बोले ऐसा लगता है कि तुम बहुत गुस्से में हो अभी इस गेहूं के बोरे और बरतन की आवाज से तुमने पूरे घर को हिला दिया लगता है कि अपने चाचा के घर के तरह तुम इस घर को भी गिरा दोगे निकलो यहां से बहुत हुआ तब मिलेरे पा गिड़ गड़ा है आपके कहे अनुसार मैं अपना खाना ले आया यह बहुत भारी था तो मैंने गिरा दिया तो मारपा ने कहा मैं कुछ नहीं सुनूँगा जाओ तुम क्योंकि तुमने बोरे को ठीक से नहीं रखा तुमने उसे नीचे पटक दिया तुम लायक नहीं हो तो तुम बाहर रहो सारे काम करो मेरा खेट जोतो मेरे घर की सफाई करो वो सालों तक यह काम करते रहे बीज बीच में दूसरे लोग मारपा से सीखने आए और उन्हें कई चीजों की दीक्षा दी गई मगर मिले रेपा को एक भी दीक्षा नहीं मिली एक भी शिक्षा नहीं मिली वो बस कड़ी मेहनत करते रहे आट साल से ज्यादा उन्होंने काम किया बिना किसी शिक्षा या दीक्षा के बाकि सभी वहाँ एक दिन के लिए आते और दीक्षा लेके चले जाते लेकिन वो इंतजार करते रहे, करते रहे और करते रहे हर किस्म की कड़ी मेहनत करते हुए एक दिन वो चुपके से अंदर आकर ऐसे एक सत्संग में बैठ गए जहां उन्हें बैठने की अनुमती नहीं थी मारपा आखें बंद करके बैठे थे तो वो चुपचाप दूसरे छात्रों के साथ बैठ गए दीक्षा मिलने की उम्मीद से मारपा आखें बंद किये बैठे थे उन्होंने अपना डंडा उठाया आखें बंद किये हुए मिलेरेपा के पास गए और उनकी पिटा ही कर दी मिलेरेपा लोगों के बीच बैठे थे मारपा आये और उन्हें अच्छे से पीटा घसीट कर बाहर ले गए और उठा कर बाहर फेंग दिया ऐसा बार-बार होने लगा मिलेरेपा थोड़ा इंतजार करते और फिर जैसे ही कोई दूसरी दीक्षा होने वाली होती वो चुपके से जाकर इस उम्मीद में वहां बैठ जाते कि इस बार उन्हें दीक्षा मिल जाएगी इस तरह 13 साल से ज्यादा बीद गए लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिला तब एक दिन उन्होंने मारपा की पत्नी से याचना की जो मिलेरेपा से साहनुबूती रखती थी और उनकी मा की तरह थी वो गिड़ गिड़ाए कृपे आप मारपा से कहिए कि वो मुझे कोई दीक्षा दे बस एक शिक्षा, एक छोटा सा ध्यान मैं कुछ भी नहीं जानता इतने सालों से मैं यहां ऐसे ही बैठा हूँ तो उन्होंने मारपा से इस बारे में बात की मारपा ने कहा ठीक है लेकिन पहले उसे मेरे बेटे के लिए एक घर बनाने दो उसे अकेले ही घर बनाना होगा मैं तीन कोने वाला घर चाता हूँ तो मिलेरेपा ने तीन कोने वाला घर बनाया, इसमें दो साल लगे फिर मारपा ने उसको देखकर कहा, तीन कोने वाला घर मेरे बेटे के लिए ठीक नहीं है, चार कोने वाला घर बनाओ मिलेरेपा ने चार कोने वाला घर बनाया फिर मारपा बोले यह अच्छा नहीं है पांच कोने वाला घर बनाओ इस तरह कई साल बीद गए वो अकेले ही काम करते हुए हर जगा घर बनाते रहे तब मारपा ने कहा ये ठीक है लेकिन अपने बेटे के घर के लिए मुझे साट फीट उंचे बुर्ज चाहिए तो मिले रेपा ने घर के चारो कोनों में चार साट फुट उंचे बुर्ज भी बना दिये अब तक मिले रेपा की उम्र ढलने लगी थी फिर एक दिन वो मार्पा की पत्नी के पैरों पर गिर कर गिर गिराने लगे आप कुछ कीजिए मेरी जिंदगी बीटती जा रही है मुझे अभी तक एक भी शिक्षा नहीं मिली है ये क्या है मैं जानता हूँ कि अतीत में मैंने बुरे काम किये है मैंने तंत्र विद्या का दुरुप योग किया है लेकिन क्या मैं काफी पश्चाताप नहीं कर चुका हूँ तो ये सुनकर मार्पा की पत्नी को मिलरेपा पर दया आ गई और उन्होंने मार्पा के नाम से एक दूसरे भिक्षू को पत्र लिख दिया वो भिक्षू भी दीख्षा देने में सक्षम था उन्होंने पत्र ऐसे लिखा जैसे मार्पा ने खुद लिखा हो और उस पर मार्पा की मुहर लगाती तो उन्होंने पत्र मिलरेपा को दे दिया मिलेरेपा उस भिक्षू के पास गए और दीक्षा प्राप्त कर ली लेकिन मिलेरेपा को कोई अनुभव नहीं हुआ वो भिक्षू भी हैरान रह गया दीक्षा देने पर कुछ तो होना चाहिए लेकिन इसे कुछ भी नहीं हुआ फिर मारपा को इस बारे में पता चला उन्होंने मिलरेपा को बुलाया और उस भिक्षू की मानेता भी रद्ध कर दी फिर घोर पच्चतावे में डूबे मिलरेपा आत्महत्या करने वाले थे तब मारपा ने उन्हें बुलाया और कहा ठीक है बैट जाओ और उन्होंने मिलरिपा को शिक्षा दी मारपा ने कहा अतीत में तुमने जो गलतियां की हैं मैं बस तुमको उन कर्मों को काटने के तरीके दे रहा था मगर तुम बेवज़ाए ज्यादा वक्त लगा रहे हो अगर तुम मेरे कहे अनुसार चले होते तो ये बोच कप का खत्म हो गया होता मगर तुम सब कुछ करते हुए बीच में एक चालाकी वाला तरीका अपना लेते हो सिर्फ उस चालाकी की वज़े से तुमने हर चीज़ को कई सालों तक टाला है लेकिन अब तुमारा पच्टावा तुमारे अंतर मन को चू रहा है तुम इसके लिए जान भी देने को तयार हो अब तुम तयार हो फिर मारपा ने उन्हें दीक्षा दी और तीसरे दिन ही मिले रेपा को दाकिनी के दर्शन हुए आपने दाकिनी के बारे में सुना है तांतरिक तक्नीक में चीजें करने के लिए हर चक्र के लिए एक देवी की रचना की गई थी एक स्त्री स्वरूप जिसे प्रांड प्रतिष्ठा द्वारा जीवन्त बनाया गया जिसे मदद के लिए बुलाया जा सके इन शक्तियों की मदद के बिना कोई भी तांत्रिक कोई महत्वपूर्ण काम नहीं कर पाता तो मिलेरेपा को दाकिनी के दर्शन हुए और वो बोली मारपा ने तुम्हें शिक्षा तो दे दी है लेकिन उन्होंने एक मूल भूत पहलू छोड़ दिया है जो उन्हें खुद भी नहीं पता जाओ और उनसे पूछो ये वो जानते हैं या नहीं तो वो मारपा के पास पहुँचे मारपा ने उन्हें देख कर कहा तुम यहां क्यों आए हो मिलेरेपा ने कहा दाकिनी ने आकर मुझसे ये कहा है मैं नहीं जानता कि ये सच है या मेरी कलपना है लेकिन ऐसा ही हुआ है तो आपसे पूछने के लिए मुझे आना पड़ा मारपा ने मिलेरेपा के सामने सिर जुका दिया और कहा मेरे पास भी ये ग्यान नहीं है तो चलो भारत वापस चलते हैं वो दोनों मारपा के गुरू से मिलने के लिए भारत गए जो नेपाल और बिहार की सीमा पर कहीं रहते थे उन्होंने चल कर पूरा रास्ता तै किया वो वहाँ गए और जब मारपा ने अपने गुरू को ये बात बताई कि दाकिने ने आकर कहा है कि ये एक शिक्षा नहीं दी गई है गुरू ने उनकी और देखकर कहा ये तुम्हारा नहीं है ऐसा तुम्हारे साथ नहीं हो सकता तुम्हें ये बात कैसे पता चली तब मारपा ने बताया ये मेरे साथ नहीं बलकि मेरे एक शिश्य के साथ हुआ है तब गुरू तिब्बत की ओर मुड़े और अपना सेर जुका दिया उन्होंने कहा आखिरकार उत्तर के अंधकार में एक छोटा सा प्रकाश चमका है फिर गुरू ने मिलेरेपा और मारपा दोनों को बुला कर इस जीवन में संपून आत्मग्यान प्राप्त करने की पूरी शिक्षा दी और वो दोनों वापस लोटा है मारपा जिन्होंने एक गुरू के रूप में शुरुवात की थी अब मिलेरेपा के शिश्य की तरह बन गए मिलेरेपा तिब्बती संस्कृती में एक चमकता हुआ प्रकाश बन गए कई चीजें जो पिछले 300-400 सालों में तिब्बती संस्कृती में की गई वो मूल रूप से मिलेरेपा के काम पर आधारित है